जन्म कुंडली विश्लेषण। आज मैं तकरीबन चार साल यानी फोर ईयर ओल्ड एक बच्चे की बात करने जा रहा हूं, उसकी कुंडली का विश्लेषण करने जा रहा हूं। लेकिन इससे पहले इनके माता-पिता के बारे में जानना बहुत जरूरी है कि किन परिस्थितियों में यह बच्चा दुनिया में आया। किसी व्यक्ति के जीवन में कितने उतार या चढ़ाव आ सकते हैं, इसका अंदाजा एक आम आदमी नहीं लगा सकता है जब तक कि वो उस दौर से नहीं गुजरा हो। एक व्यक्ति या तो अपने माता-पिता, घर, परिवार के सदस्यों के साथ जैसी भी नौकरी मिले वो लेकर, लेकिन उनके साथ रहे, या फिर नौकरी नहीं मिलती तो बे-, बेरोजगार रहे पर परिवार के साथ जीवन जी ले, या फिर कोई भी नौकरी जो हाथ में आई है, अच्छी हो या बुरी हो, दूर में हो तो अभी उसे चुनकर बाहर दूर किसी और सिटी या कंट्री में जाकर अपना जीवन यापन कर ले, लेकिन परिवार से दूर। इस व्यक्ति ने बड़े ही भारी मन से अपनी नई नौकरी को अपने माता-पिता, रिश्तेदारों के ऊपर चुना। अपने शहर तथा प्रदेश को छोड़कर बाहर प्रदेश में जाकर नौकरी ज्वाइन करता है। ऑफिस में ही जहां पर ज्वाइन करता है वहां पर ऑफिस में ही जॉब करने वाली विडो महिला से दोस्ती हो जाती है। वक्त गुजरा, दोनों के मध्य प्रेम हो गया। घर वालों की मर्जी के खिलाफ जाकर शादी भी ये दोनों कर लेते हैं। विवाह के तीन साल तक तो माता-पिता इसी कश्मकश में थे कि संतान उत्पत्ति करें या नहीं। आज जिसमें चार बच-, चार साल के बच्चे की बात करो, उसके माता-पिता ने यह सोचा था कि हमने बच्चा पैदा करना है या नहीं करना है, इसलिए तीन बार इनको अबॉर्शन भी करवाना पड़ा। खैर, चौथी बार जब ये मां गर्भवती होती है तो मां ने यही फैसला लिया कि हम इस बार अबॉर्शन नहीं करवाएंगे, लेकिन पिता अड़िग रहे कि मैं अपने बच्चे की परवरिश की जिम्मेदारी नहीं लेना चाहता, मेरे पास इतना सामर्थ्य नहीं है कि मैं अपने बच्चे की परवरिश कर सकूं। और मां पूरे आठ महीने टेंशन और डिप्रेशन में ही रहती है और इस बार बच्चे का जन्म होता है, लेकिन ये बच्चे का जन्म आठ माह में ही पैदा हो जाता है, जिस कारण ये बच्चा बहुत कमजोर हुआ और वर्तमान में इस बच्चे की उम्र चार साल है। इनके बच्चे को किडनी से संबंधित बीमारी है जिसका कि पिछले सवा साल से इलाज चल रहा है। फिर भी ये बार-बार किडनी में इंफेक्शन हो जाता है। डॉक्टरों के अनुसार यह बीमारी कब ठीक होगी ये बताने में वो असमर्थ हैं। अब इस बच्चे की बीमारी के कारण पति पत्नी में अक्सर झगड़ा होता है। पति हमेशा कहते हैं कि मैंने मना किया था कि हमें बच्चा नहीं प्लान करना चाहिए, अब मेरी सैलरी का साठ प्रतिशत पैसा इस बच्चे की बीमारी में जा रहा है और यह भी नहीं पता है कि वो ठीक होगा कब। इस रोग से पूरी तरह मुक्ति कब मिल पाएगी? क्या इस बीमारी के कारण भविष्य में कोई बुरा प्रभाव तो नहीं पड़ेगा? ऐसे ही चंद प्रश्नों का जवाब ये मां-बाप चाहते हैं। तो आइए जन्म कुंडली का विश्लेषण करते हैं और जानते हैं कि आखिर क्या है इस बच्चे के ग्रहों का खेल।
ये जन्म कुंडली आपके सामने है। देखिए कुंभ लग्न की जन्म कुंडली है। लग्नेश यहां पर बनते हैं शनि, जो कि एट्थ हाउस में, जहां पर देखिए ग्यारह नंबर से कुंडली शुरू होती है, छह नंबर में यहां पर अष्टम भाव जो कि आयु और मृत्यु का भाव है, उस भाव में शनि विराजमान हो गए, जो कि जीवन में थोड़ा सा संघर्ष जरूर रहता है जब लग्नेश छठे, आठवें और बारहवें घर में चले जाए। उसमें भी देखिए कि शनि सिक्स हाउस यानी रोग भाव के लॉर्ड चंद्रमा के साथ अशुभ विष दोष बनाए होने से तकलीफ हो गई। देखिए चार नंबर जहां पर लिखा हुआ है उसके लॉर्ड छह में शत्रु राशि में चले गए, शनि के साथ विष दोष बना रहे हैं, जिसे हम इंसान को बालारिष्ट यानी बचपन में रोगी रहने वाली कुंडली कहते हैं। अब देखिए इस कुंडली में ग्रहों का कॉम्बिनेशन एक विचित्र दोष की तरफ लेकर जा रहा है। यहां पर शनि एट्थ हाउस में विराजमान होकर अपनी तीसरी दृष्टि से राहु को देख रहे हैं। देखिए छह से एक एरो जा रहा है आठ की तरफ, यानी विष दोष देख रहे हैं राहु को। राहु कोई प्लैनेट नहीं है, वो शेडो प्लैनेट है, शनि का ही छाया रूप है। परंतु जब भी शनि राहु को देखे, राहु शनि को देखे, तो इंसान को रोग देता ही है। कई बार मैंने देखा है कि साथ में ये दोनों प्लैनेट हो जाए या आमने सामने हो जाए तो कैंसर जैसी गंभीर बीमारी को देकर इंसान को मार देता है ये दोष। लेकिन राहु ने भी पीछा नहीं छोड़ा है। राहु भी अपनी नवमी दृष्टि से रोग भाव और जहां के लॉर्ड चंद्रमा है, देखिए आठ से एक एरो जा रहा है चार की तरफ, ये नवमी दृष्टि से चंद्रमा यानी रोग भाव को देख रहे हैं। रोगेश तो मृत्यु स्थान में गए ही हैं, वापस राहु भी रोग भाव को देख रहे हैं और केतु ने भी आग में घी डालने का काम किया। अब देखिए केतु दो नंबर जहां पर केतु वृषभ राशि के हैं, वो अपनी पांचवी दृष्टि से शनि और चंद्रमा के विष दोष को देख रहे हैं। रोगेश और लग्नेश यानी शनि और चंद्रमा दोनों को देख रहे हैं, जो कि इस बच्चे को रोगी बनाने और उम्र को कम करने के लिए बहुत बड़ा दोष है। मुझे मेरा मन भी बहुत दुखी होता है जब मैं इस प्रकार की बात करता हूं, लेकिन मैं यहां पर बैठकर इमोशनल नहीं हो सकता हूं। मुझे जो ग्रह कह रहे हैं वही मुझे बोलना जरूरी है। हां, उपाय करके हम काफी हद तक ठीक जरूर कर सकते हैं, लेकिन ये टेक्निकल प्रॉब्लम है जो इस बच्चे को रोगी बनाएगा, इससे काफी तकलीफ आपको आने वाली है। ये अभी तक तो हुई नेगेटिव बात। अब आइए देखते हैं कि कुंडली में पॉजिटिव क्या है। मैं इस पर बड़ा विश्वास करता हूं कि एक बंद घड़ी भी दिन में दो बार सही टाइम देती है। मान लीजिए कि आपकी घड़ी बारह बजे बंद हो जाती है, चौबीस घंटे में दो बार तो भाई बारह बजेंगे बजेंगे, यानी कि उस बंद घड़ी ने भी दो बार सही टाइम तो जरूर दिया। हर इंसान में अच्छी चीजें भी होती है, बुरी भी होती है, वैसे ही जन्म कुंडली में अच्छी चीजें भी बहुत होती है। तो अब बात करते हैं पॉजिटिव। देखिए कुंभ लगन में योग कारक ग्रह बनते हैं शुक्र, वो सुख भाव और भाग्य स्थान के लॉर्ड हैं। देखिए सुख भाव कौन सा होता है, जहां दो नंबर लिखे हो वो सुख सुविधाओं का है और सात नंबर भाग्य का है। इन दोनों भाव के लॉर्ड होकर सेवंथ हाउस में स्वयं शुक्र का नक्षत्र लिए हुए बैठे हैं।
सेवंथ हाउस जहां पर पांच नंबर है, सिंह राशि, सूर्य और शुक्र विराजमान है और वही शुक्र स्वग्रही सूर्य की, सूर्य के साथ विराजमान है और अपनी सातवीं दृष्टि से लग्न को देखते हैं। देखिए पांच से ग्यारह की तरफ एक एरो जा रहा है जिससे इंसान को ताकत मिलती है और सूर्य की तरह यदि आप लोग चमकना चाहते हैं तो उसकी तरह तपना भी सीखना पड़ेगा। हम ख्याली पुलाव तो पकाते हैं, हम बड़े आदमी बनेंगे, हमारा प्रमोशन होगा, उसकी तरह तपना भी तो थोड़ा सीखिए, तब आप चमकेंगे। यहां देवताओं के गुरु बृहस्पति पराक्रम भाव में, जो कि शुभ भाव है। बढ़ते हमारे अगले पॉइंट की तरफ, जो एक नंबर लिखा हुआ है वहां पर देवताओं के गुरु बृहस्पति विराजमान है, जो कि शुभ परिस्थिति में, और इसकी अमृतमय दृष्टि, इनकी अमृतमय दृष्टि देखिए, पांचवी दृष्टि शुक्र और मित्र सूर्य पर है। एक से लेकर एक एरो जा रहा है पांच की तरफ, बृहस्पति जहां देखते हैं वहां अमृत की वर्षा करते हैं, बहुत सुंदर राजयोग बनता है ये। और सातवीं दृष्टि शुक्र के घर पर भाग्य स्थान पर होने से बच्चे का भाग्य 18 वर्ष की समाप्ति के बाद जरूर होगा। और नवमी दृष्टि लाभ भाव यानी कि स्वयं के घर पे एक से नौ के नौ की तरफ एरो जा रहा है तो स्वयं की राशि को देख रहे हैं। ये शुभ दृष्टि संबंध जो है बालक के रोग को ठीक करने में 100% मददगार रहेंगे, इसलिए चिंता नहीं, चिंतन करिए, लेकिन संघर्ष जरूर रहेगा क्योंकि प्लैनेटरी पोजीशन कॉम्बिनेशन कुछ इस प्रकार है। अब आज मैं बात करता हूं कि हमारी इस बातचीत का निष्कर्ष क्या निकलता है कि जिस वक्त आप संतान उत्पत्ति के बारे में संबंध बनाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये याद रखिएगा, उस वक्त की मानसिकता और गर्भ में रहते हुए मां की मानसिक स्थिति कैसी है, इस पर बच्चे की सेहत और उसका भविष्य टिका है। जरा इस बात पर जरूर गौर करेगा कि जब भी आप बच्चे के लिए प्लान बनाते हैं, संबंध बनाते हैं, गर्भाधान एक बहुत बड़ा संस्कार है। उस वक्त आपका मन प्रसन्न होना चाहिए। हमें अभी बच्चा नहीं चाहिए, हमें भी बच्चा नहीं चाहिए, और संबंध बनाते और मां गर्भवती हो जाती है, वो बच्चा नेगेटिव पैदा होगा, उस बच्चे में तकलीफें होगी। मां जब गर्भवती होती है तो खूब पति को उसको सुख देना चाहिए, परिवार वालों को सुख देना चाहिए। खुद पत्नी को अपने पति की नौकरी छोटी है, व्यापार में घाटा है, सब भूल जाइए, हमेशा प्रसन्न रहिए। उन बातों की तरफ ध्यान देंगे, आपके बच्चा नेगेटिव पैदा होगा, बच्चा क्षीण पैदा होगा, बच्चा भी टेंशन और डिप्रेशन वाला बच्चा पैदा होगा। इस बात पर गौर जरूर करिएगा। वर्तमान समय से 31 अक्टूबर 2024 तक चंद्रमा की दशा रहेगी। चंद्रमा रोग भाव के लॉर्ड है और इस घर के लॉर्ड होकर अतः इस समय तक किडनी की समस्या हल नहीं होगी। बालक के खान पान पर विशेष ध्यान रखना होगा। वहीं जन्म कुंडली जो कि दुर्योग से भरी हुई कुंडली है, इनके उपाय मैं कुछ बताने जा रहा हूं, जिन उपायों को करके लग्नेश को बल मिलेगा और बालक की कुंडली में दुष्परिणाम घटकर विल पावर मजबूत होगी। इसके लिए आपको मैं कुछ उपाय बताने जा रहा हूं। सबसे पहला उपाय, गौमूत्र का अर्क ग्रहण करिए। रोजाना सुबह बहुत अच्छे डिस्टिल गौमूत्र भी आजकल मिलते, बहुत सारे कंपनीज बनाती है। उस गौमूत्र की दो टीस्पून, साथ में दो दो टीस्पून शहद को मिलाकर गर्म पानी में रोज बच्चे को पिलाइए सुबह सुबह खाली पेट स्टमक, आप देखिए चमत्कार मिलेगा आपको। गौ के अंदर जो भी चीजें हमें मिलती है, चाहे वो जिंदा रहे मृत्यु के बाद, वो सिर्फ लाभ देती है। ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः कि एक माला जाप बच्चा करे तो बेहतर है, नहीं तो बच्चे की मां उसके लिए संकल्प ले सकती है। अगला उपाय, थोड़ा खर्च जरूर होगा। सिद्ध बीसा यंत्र के पीछे विष दोष निवारक कवच के साथ सवा चार रत्ती का नीलम और सवा चार रत्ती का पन्ना और अमेरिकन डायमंड बनवा के उस बच्चे को गले में धारण कराइए। और आप पिता हैं, अब आपका बच्चा धरती पर आ चुका है, सब कुछ अपने बच्चे के लिए करिए। अगर आपके माँ बाप ने भी आपको ढंग से पाल पोस कर बड़ा नहीं किया होता तो आज आप इस काबिल नहीं होते। तो यह मत सोचिए कि मैं बच्चा नहीं चाहता था, अब ये आ गया तो मेरी साठ प्रतिशत तनख्वाह इस पर व्यतीत हो रही है। ऐसी सोच आपको बेहतर जिंदगी नहीं दे सकती है। तो यह था इस बच्चे की जन्म कुंडली का विश्लेषण। हम सभी अपने जीवन में छोटी बड़ी किसी न किसी प्रकार के समस्याओं से जरूर जुड़े हुए हैं। वो समस्याएं हमारे संचित कर्म, प्रारब्ध या पिछले जन्म के कर्म के आधार पर हो सकती है, या फिर हमारी जन्म कुंडली में चल रही विपरीत दशा या जन्म कुंडली के दुर्योगों के आधार पर। तो आप और मैं पर्सनली मिलकर आपकी जन्म कुंडली का विश्लेषण करेंगे और जानेंगे कि आखिर समस्या क्या है और क्या समाधान हो सकता है। इसी कड़ी में मैं आ रहा हूं आप सभी से मिलने के लिए 21 और 22 अगस्त को मुंबई शहर में। आप सभी मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। इसके लिए आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा nine three two four two seven two four four six और zero double two two six one two five zero six zero. और 23 अगस्त को मैं रहूंगा नासिक महाराष्ट्र में। यहां पर संपर्क करने के लिए nine three seven zero five nine zero five three six और nine three seven two one six five nine four nine. तो और 24 व 25 अगस्त को पूना, 26 अगस्त को गोवा। इसके लिए आपको हमारे जोधपुर कार्यालय में संपर्क करके अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा zero two nine one five one nine double zero double zero. दूसरा नंबर है nine three one four seven two eight one six five. तो आप सभी से पर्सनली मैं मिलना चाहता हूं और पधारिए और आप और हम मिलकर समस्या का समाधान खोजते हैं। जन्म कुंडली विश्लेषण। आज मैं 26 साल यानी 26 ईयर ओल्ड एक युवा व्यक्ति की कुंडली का विश्लेषण करने जा रहा हूं। इनका जन्म तो दिल्ली में हुआ और इन्होंने कंप्यूटर साइंस में पढ़ाई की और टॉप किया और इस वक्त ये लेगोस नाइजीरिया में जॉब भी कर रहे हैं और अपनी जॉब से संतुष्ट भी हैं। जो आमतौर पर मैंने कई लोगों को देखा है जो हमेशा असंतुष्ट ही रहते हैं, हमेशा नेगेटिव विचार, जब भी मिलेंगे तब तक नेगेटिव से शुरुआत करेंगे, उनको पॉजिटिव कुछ दिखता ही नहीं है। ये जानना चाहते हैं कि क्या मुझे आने वाले समय में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो है यूएसए में, वहाँ पर जाकर एमबीए की पढ़ाई करने की मेरी इच्छा है, क्या मुझे करनी चाहिए और इससे मेरे करियर में कोई बेहतर फर्क पड़ेगा तो ही मैं इसे करूँगा। और दूसरा ऑप्शन मेरे पास यह है कि मेरे पिता यहाँ नाइजीरिया में ऑयल का व्यापार करते हैं और आगे इस व्यवसाय में बहुत स्कोप है। मेरे पिता चाहते हैं कि मैं उनके व्यापार से जुड़ जाऊँ, परंतु मेरा एक छोटा भाई भी है जो कि आ, मेरे चाचा के साथ और पिताजी और ये सब संयुक्त रूप से व्यापार से जुड़े हुए हैं और पिता के साथ ही कहीं ऐसा आ, लगता है मुझे कि सब कुछ तो जुड़ा हुआ है, लेकिन अगर मैं भी इस व्यापार से जुड़ जाऊँ और बाद में हम भाइयों में कोई दरार आ जाए, जो आमतौर पर हम देखते हैं कि बड़े से बड़े धनाढ्य परिवार में भी भाई भाई अलग हो जाते हैं, तो मैं इस कश्मकश में हूँ कि क्या करूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और मेरी शादी लव मैरिज होगी या फिर अरेंज मैरिज होगी? ये चंद सवालों के जवाब चाहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल यही है कि मुझे एमबीए करनी चाहिए या नहीं, अलग से व्यापार करना चाहिए या पिता के साथ जुड़ना चाहिए। पिता के साथ जुड़ते हैं तो भाई और परिवार से कोई झगड़ा तो नहीं होगा। बड़े समझदार बच्चे होते हैं जो इस प्रकार की सोच पहले से ही रखते हैं। तो आइए देखते हैं कि जन्म कुंडली क्या कहती है और क्या है इनके ग्रहों का खेल। ये जन्म कुंडली इस वक्त आपके सामने है। देखिए, 10 नंबर से कुंडली शुरू होती है जिसे हम मकर लग्न की कुंडली कहते हैं और कर्क राशि है। लगन जहाँ 10 नंबर लिखा हुआ वहाँ से कुंडली शुरू होती है, जहाँ पर 4 नंबर लिखा हुआ है जहाँ पर चंद्रमा है। आप सभी को अगर अपनी राशि जन्म कुंडली की मालूम करनी हो तो आप कुंडली का लग्न भाव खोलिए और उसमें जिस नंबर में चंद्रमा लिखे होते हैं वो राशि आपकी हो जाती है। तो ये कर्क राशि हो गई। यहाँ पर लग्नेश पंते शनि जो कि ट्वेल्थ हाउस, देखिए 10 नंबर के लॉर्ड होकर शनि शुक्र के साथ विराजमान है, अपने से 12वें घर में और लगन से 12वें घर में ट्वेल्थ हाउस यानी विदेश भाव में होने से आपका भाग्य उदय विदेश में ही होना था। तो आप दिल्ली से पैदा होकर लेगोस तक की आपने यात्रा कर ली। वहीं पर शिक्षा और कर्म भाव के स्वामी शुक्र भी विराजमान है। शिक्षा यानी 2 नंबर जो लिखा हुआ है और कर्म स्थान जहाँ 7 नंबर लिखा हुआ है, इन दोनों के लॉर्ड शुक्र बनते हैं जो कि ट्वेल्थ हाउस में। हम शुक्र को बहुत अच्छा मानते हैं ट्वेल्थ हाउस में। ऐसे योग की वजह से ऐसे बच्चे बहुत तरक्की करते हैं और बहुत लकी रहते हैं और जीवन में खूब ऐशो आराम प्राप्त करेंगे। तो ये आपके लिए बेहद खुशी की बात है और आप एक समझदार बच्चे हैं, ऐशो आराम का पूरा आनंद लीजिए। और देखिए, एजुकेशन के कारक ग्रह देवताओं के गुरु भी अपनी दृष्टि से क्या खेल खेलते हैं।
जहां पर तीन नंबर लिखा हुआ वहां पर देवताओं के गुरु बृहस्पति विराजमान है। वो अपनी सातवीं दृष्टि से ट्वेल्थ हाउस को देखते हैं। देखिए एक एरो जा रहा है तीन से लेकर नौ की तरफ, यानी लग्नेश पर दृष्टि और एजुकेशन हाउस के लॉर्ड शुक्र को भी देख रहे हैं। देवताओं की गुरु बृहस्पति में सिर्फ दृष्टि में अमृत है, वो कभी बुरी दृष्टि से देख ही नहीं सकते। यानी आपको एमबीए या मास्टर्स की पढ़ाई करने के योग जरूर बनते हैं। और लेकिन 11 मई 2017 तक आपको शुक्र की जो गज दशा महादशा चल रही है उसमें राहु का अंतर चल रहा है, तो आपके लिए ना तो व्यापार करना भी अच्छा रहेगा और ना ही पढ़ाई करना, क्योंकि राहु इन दोनों को ही सपोर्ट नहीं करता है। कई बार हम देखते हैं कि बच्चे, मान लीजिए आप साठ सत्तर हजार रुपए की आपकी सैलरी है और आपको लगता है कि मुझे एमबीए करनी चाहिए, दो साल आप एमबीए करते हैं, उसमें आप पांच सात लाख रुपए का खर्चा करते हैं और उसके बाद आपकी सैलरी उतनी उतनी, प्रमोशन नहीं मिलता है, तो आप दो साल तो पहले पीछे हो गए, सैलरी आपकी वहीं की वहीं। तो कई बार पढ़ाई करने से फायदा मिलता है, ज्यादातर लोगों को फायदा जरूर मिलता है, लेकिन यहां पर जांच पड़ताल करके ही आपको पढ़ाई मास्टर डिग्री करनी चाहिए। यहां पर पढ़ाई अगर करनी हो तो सत्रह, दो हज़ार सत्रह में मई के बाद ही करने की सलाह दूंगा। लेकिन एक बात मैं यह स्पष्ट कर दूं कि आपके आगे पढ़ाई करने से बहुत बड़ा कोई फायदा आपको मिलने वाला नहीं है। आमतौर पर यह शब्द मैं बहुत कम लोगों को बोलता हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि सभी लोग पढ़े लिखे समझदार बने, लेकिन यहां पर दो साल मुझे पता है कि इस बच्चे के वेस्ट होने हैं, पढ़ाई से कोई फायदा नहीं मिलने वाला है, राहु सपोर्ट नहीं करेगा। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। यह तो हुआ आपके पहले प्रश्न का उत्तर। अब बात करते हैं कि पिता के व्यापार के साथ आपको जुड़ना चाहिए या नहीं जुड़ना चाहिए। देखिए, जन्म कुंडली में पिता का जो घर है वो टेंथ हाउस होता है, जहां पर सात नंबर लिखा हुआ है वो जन्म कुंडली का टेंथ हाउस होता है। और यहां पर मंगल विराजमान होकर आपको कुल दीपक बना रहे हैं, तो आप कुल दीपक से कोई कम नहीं है। इतनी बढ़िया सोच है आपकी कि मैं पिता के व्यापार से जुड़ता हूं, कहीं मेरे भाई के बीच में दरार ना आ जाए। कितने समझदार व्यक्ति हैं। अगर रुपए पैसे का मोह छोड़ दें तो हमारा हिंदुस्तान जो है वो संगठित जो संयुक्त परिवार हुआ करता था, क्योंकि आप लेकर कुछ आए नहीं और लेकर आपको कुछ जाना नहीं। इस टेम्परेरी जिंदगी में हमें सब कुछ परमानेंट चाहिए, इसी चक्कर में हम सबसे लड़ाई झगड़ा करते हैं। और यहां पर टेंथ हाउस पिता का भी है, तो पिता के घर में मंगल विराजमान है तो सुंदर राजयोग बनता है, परंतु पिता के कारक ग्रह सूर्य बनते हैं और सूर्य इलेवंथ हाउस, देखिए जहां पर आठ नंबर लिखा हुआ वहां पर सूर्य और बुध दोनों हैं। इलेवंथ हाउस लाभ भाव में सूर्य बुध का बुधादित्य योग सुंदर राजयोग बनता है। अतः आपको 100% पिता के व्यापार से जुड़ना चाहिए। और अब चलते हैं कि भाई के घर की तरफ। समस्या क्या है, इन्होंने ये नहीं पूछा है कि पिता पुत्र में झगड़ा नहीं होगा, भाई भाई में तो कहीं झगड़ा नहीं हो जाएगा।
तो भाई के घर की तरफ यहाँ पर देखिए थर्ड हाउस जो जन्म कुंडली में बारह नंबर जो लिखा हुआ है वो हमारे ज्योतिष में भाई बहन का घर होता है। इस हाउस के अधिपति देवताओं के गुरु बृहस्पति की राशि है और बृहस्पति स्वयं अपने से चार दस का संबंध बना रहे हैं। कैसे मैं बताता हूं। बृहस्पति बारह नंबर के स्वामी होकर देखिए तीन नंबर विराजमान है। तो बारह से तीन की तरफ अगर आप पहुंचते हैं तो बारह, एक, दो और तीन ये चौथा घर होता है जो कि जन्म कुंडली में सुख का होता है। और इससे दसवां घर यानी अगर बृहस्पति से बारह नंबर तक आप जाते हैं तो टेंथ हाउस होता है। इसे सुख और कर्म का संबंध कहते हैं। तो आप सब परिवार व्यापार से आगे बढ़ें, हम भले तो जग भला। तकलीफें कब आती है? जब हमारे मन में खोट होती है, हमारे भाव खोट, भाव में खोट होती है, हमारी नीचता आ जाती है बुद्धि में, तब भाई भाई में झगड़ा होता है, तब परिवार में झगड़े होते हैं। थोड़ी सी बड़ी सोच रखें, कुछ हल्के फुल्के अगर हमें पता भी लगता है तो उसे let go, या तो let's go करें या let go, छोड़ दीजिए उस बात को और let's go, आगे बढ़िए। छोटी छोटी चीजें हो सकता है कि कई बार हम अपने परिवार में भी इतने खर्चे कर लेते हैं, हमारे परिवार के लोगों ने कुछ इधर उधर का हेर फेर कर भी लिया, तो बड़ा मन रख के आगे बढ़ना चाहिए, उससे बहुत बड़ी सफलता मिलती है। सोच बड़ी रखोगे तो मजा आएगा। बढ़ते हैं हम अगले पॉइंट की तरफ। अब आइए बात करते हैं शादी की। लव मैरिज होगी या इंटरकास्ट, माफ करिएगा अरेंज मैरिज होगी। तो विवाह की तरफ जाने के लिए हम देखते हैं सेवंथ हाउस की तरफ। सेवंथ हाउस जहां पर चार नंबर लिखा हुआ है वहां पर चंद्रमा विराजमान है। चंद्रमा को देखकर हम ईद मनाते हैं, तीज मनाते हैं, करवा चौथ मनाते हैं। चंद्रमा को देखकर किसी भी महिला की खूबसूरती को हम बयां करते हैं। तो आप कोई खूबसूरत <clears throat> और पढ़ी लिखी और कंधे से कंधा मिलाकर चलने वाली पत्नी के साथ आपका विवाह होगा, लेकिन अरेंज मैरिज होगी। परंतु यहां पर चंद्रमा और केतु का ग्रहण दोष भी बना हुआ है, तो आपको यह भी हो सकता है कि पति पत्नी के वैचारिक मतभेद भी हो। इसके लिए आपको पूर्ण रूप से कुंडली मिलान करके ही विवाह करना चाहिए। और विवाह का योग अगस्त 2016 के बाद जब देवताओं के गुरु बृहस्पति राशि से तीसरे यानी कर्क राशि से तीसरे कन्या राशि में आ जाएंगे, तब अपनी पांचवी दृष्टि से पत्नी भाव को देखेंगे, तब विवाह का सुंदर योग बनेगा। थोड़ा इंतजार करना चाहिए, जल्दीबाजी ना तो माता पिता को करनी चाहिए ना ही आपको करनी चाहिए। अब आज के मेरे निष्कर्ष की तरफ चलते हैं कि मई 2017 तक आपको सिर्फ जॉब करनी चाहिए और एमबीए करनी हो तो आपकी अपनी इच्छा है, आगे अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा आपका भविष्य बताएगा। मेरी तरफ से आपको मना है, आपको इसमें कोई बड़ा फायदा नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आपको व्यापार ही आगे करना है। तो स्वयं के विकास के लिए आप मैनेजमेंट के सेमिनार अटेंड करें, रात को एक घंटे मैनेजमेंट की पढ़ाई करें, ना कि सारा जॉब और काम धंधा छोड़कर आप एमबीए करें। इससे बेहतर रहेगा कि आप सेमिनार अटेंड करिए, अपने अंदर मैनेजमेंट की क्वालिटी डेवलप करिए, रोज एक आध घंटा पढ़ाई करिए, घर में ही बैठकर किताबें लाइए, उससे आपका व्यक्तित्व विकास होगा, और ना कि दो साल एमबीए में व्यतीत करें। और इसके लिए हो सकता है हार्वर्ड से आपने एमबीए नहीं किया हो, लेकिन हार्वर्ड से जो जिन्होंने एमबीए किया उसे हम अपने कंपनी में जॉब देंगे और अपनी कंपनी को बढ़ाएंगे, यह ज्यादा बेहतर आपके लिए रहेगा।
कुछ उपाय बताने जा रहा हूं, जिन उपायों का सहारा लेकर आप बहुत अच्छी जिंदगी जी सकते हैं। शनि देव को प्रसन्न करें और दशरथ कृत शनि स्तोत्र पढ़ें। ग्रहण दोष निवारण की शांति वैसे तो 11 साल की उम्र से पहले अगर करवाते आपके माता पिता तो ज्यादा बेहतर रहता, परंतु अब आप सिद्ध बीसा यंत्र के पीछे ग्रहण दोषनाशक कवच के साथ नीलम पन्ना और हीरा, हीरा सवा दो रत्ती का और नीलम और पंद्रह पंद्रह सवा चार, सवा सवा चार रत्ती का गले में धारण करना चाहिए। शुक्र के मंत्रों के सोलह हजार जाप करने चाहिए और नहीं कर सकते हैं तो पंडित जी, पंडित जी से करवाएं तो अड़तालीस हजार तीन गुना जाप करने चाहिए। और भोलेनाथ शिव की आराधना करने से ग्रहण दोष से आपको मुक्ति भी मिल सकती है। रुद्राभिषेक करवाते रहें। तो यह था जन्म कुंडली का विश्लेषण। दर्शकों, इस कार्यक्रम से देखने से आपको लाभ यह मिलता है कि ज्योतिष विज्ञान ही नहीं महाविज्ञान है। इसका सहारा लेकर आप अपनी भूतकाल, भविष्य, वर्तमान को काफी हद तक बेहतर कर सकते हैं। भूतकाल को कैसे करेंगे, वो तकलीफों को आज मानसिक अशांति हो रही है उसको सॉल्व किया जा सकता है। तो यदि आप भी ऐसे ही किसी जन्म कुंडली विश्लेषण को चाहते हैं तो हमारे जोधपुर कार्यालय से संपर्क करके पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।
अष्ट सिद्धि के दाता भगवान श्री गणपति पधार रहे हैं आपके द्वार। आगामी गणेश चतुर्थी पर लेकर अपने साथ सुख समृद्धि, शांति, यश, ऐश्वर्य, वैभव और वृद्धि सिद्धि। तो स्वागत करें देवाधिदेव श्री गणपति का अष्ट सिद्धि गणपति साधना द्वारा। करें साधना और मनाएं हमारे साथ गणेश महोत्सव 17 सितंबर से 27 सितंबर तक।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें zero two nine one five one nine double zero double zero nine eight two nine zero two double six two five nine three one four seven two eight one six five.